पहले चात्रों साइत्ते की निश्कपट विदा है टाएगे उसका सारंश भाग नमबर एक तो चात्रों आत्म कथर लिखना यानि अपनी कहानी लिखना लोगों को बताने बाटने और आकरशित करने के लिए एक अच्छी कहानी का होना ज़रूरी है जिसमें कुछ संगर्ष हों आकरशित व्यक्तित वहों अपनी जिन्दगी के अच्छे बुरे पल हों और कुछ ऐसे लोग हों के जिनों ने हमारी और आपकी जिन्दगी को परभावित किया है छातों हर व्यक्ति के जीवन में हर मनुश्य के जीवन में कोई न कोई ऐसा आकरशित लमा होता है कि जो उसके जिन्दगी को बदद देता है जैसे आपकी जिन्दगी को भी किसी ने परभावित किया होगा जैसे गुरू, परशिक्षक, बॉस, हर किसी के जिन्दगी में एहन भूमिक आदा करते है छातरों, डायरी वेक्त दुआरा लिखा गया एक वेक्ती अन्वा है और भावनाओ का एक संग्र है डायरी लिखने में वेक्ती का वेक्ती मौत चमकता है आप दिख़ जाएए और डायरी लिखने की तयारी कीचिए अब उसके दूसरे भावने फिर मुलाकात होगी आपसे तब तक के लिए आख के दूचिए